हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Padhle 11th commerce. मैं हूं हीर शाह, आपकी business Studies की एडुकेटर। जैसे आप देख सकते हैं आज हम लोग MCQs करने वाले हैं सारे चैप्टर्स के। ध्यान से सुनिए, MCQs नहीं आने वाले हैं, मुझे भी पता है, आपको भी पता है। पेपर हमारा सब्जेक्टिव होने वाला है। MCQs करवाने का कारण ये है ताकि आप लोगों के कंसेप्ट्स कितने क्लियर है ना, MCQs के थ्रू पता चल जाता है हमें। नहीं करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, but it's better. So please video end तक देखिएगा। एंड तक हम लोग पूरे आज सारे चैप्टर्स के MCQs करेंगे। हमें लगता है इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इंपॉर्टेंट है। देखिए, जब तक हमें ये ना पता चले हमें कितना समझा है, उसके अला उसके बिना हम लोग कैसे आगे बढ़ सकते हैं। How can we start with the question and answers unless and until our concepts are clear or not? Okay, if we don't know that, we can't do anything. That's the reason please see the video till the end. ये सोच के कि अरे यार MCQs तो आने नहीं वाले हैं, क्या काम का है ये वीडियो, ऐसे नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। So let's start with the MCQs. At least इससे ये पता चल जाएगा कि हमें ये सारी छोटी छोटी चीज़ें पता थी या नहीं। दो मार्क के क्वेश्चन के लिए ये सारी चीज़ें आती है, मतलब ऐसे प्रॉपर ऐसी नहीं आएगी, बट एटलीस्ट आपको उसका डेफिनेशन और वो सब तो ज़रूर पता चल जाएगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? Equity shareholders are called dash. Are they guardian of the company? Are they executives of the company? Are they partners of the company? Or are they owners of the company? Equity shareholders को क्या कहा जाता है? क्या वो गार्डियन है, क्या वो पार्टनर है, क्या वो ओनर है, या वो एग्जीक्यूटिव्स है? अभी हमें अगर याद होगा, हमारे दो होते हैं on the basis of ownership, हमारे पास दो है, या तो एक है ओनर्स फंड और दूसरा कौन सा था? बोरोड फंड। अभी ओनर्स फंड के अंदर हमारे शेयर्स आते थे, रिटेन्ड अर्निंग्स आते हैं और एडीआर, जीडीआर, आईडीआर वो सब आ जाता है। सो ऑब्वियसली ये सब क्या हो जाएगा, ये शेयर्स क्या है, ओनर्स फंड होंगे। तो फिर ये कौन होंगे? ओनर्स ऑफ द कंपनी. ठीक है, इन्हें क्या कहा जाएगा? Owners of the company. Guardian नहीं है, ना ही एग्जीक्यूशन में इन लोग का कुछ पार्ट है, पार्टनर्स भी नहीं है, ये लोग ओनर्स है, कंपनी के मालिक कहे जाते हैं। सो शेयर इक्विटी शेयर होल्डर्स कौन है? They are the owners of the company. क्योंकि शेयर्स हमारे पास दो तरीके के होते हैं ना, एक होते हैं इक्विटी और दूसरे होते हैं preference shares. Okay, easy था। देखिए ये सब, इससे क्या पता चला हमें कि हमें ये छोटी-छोटी चीज़ें पता है या नहीं। ये सारी छोटी-छोटी चीज़ें हमें तब काम में आएगी जब केस स्टडी वाले क्वेश्चंस आएंगे। केस स्टडी जब हम पढ़ते हैं उसमें ऐसे ऐसे वो लोग थोड़ा ट्विस्ट कर देते हैं कि हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि ठीक है, दे आर लाइक कि जो ओनर्स होने चाहिए उनका जो फंड है, now you have to think about it कि ठीक है चलो ओनर्स फंड में कौन से कौन से आते थे। जब ये पता होगा तभी तो हम आगे बढ़ पाएंगे, इसलिए ये करना इंपॉर्टेंट है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। Term redeemable is used for what? Equity shares, public deposit, preference share या कमर्शियल पेपर। रिडीमेबल का मतलब क्या होता है पहले वो समझ लेते हैं। रिडीमेबल का मतलब ये है कि आफ्टर सर्टेन टाइम उसके बाद वो रिडीम हो जाएंगे, मतलब हमें उनको, अ, जो जिनसे हमने पैसे लिए थे उन्हें वो पैसे वापस हमें देने पड़ेंगे। रिडीमेबल हमारे पास दो चीज़ों में हो सकते हैं, या तो रिडीमेबल डिबेंचर्स होते हैं और दूसरा हमारे पास रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं। ठीक है, प्रेफरेंस शेयर और डिबेंचर्स रिडीमेबल होते हैं, मतलब पी-, एक पीरियड के बाद हमें वो पैसे उन्हें वापस दे देने हैं। सो इसमें हमारा इक्विटी शेयर परमानेंट है, ये कभी भी वापस नहीं मिलेगा। पब्लिक डिपॉजिट कैसे, पब्लिक डिपॉजिट भी वैसे हो सकता है, उनको थोड़े टाइम बाद उन्हें वो दे देते हैं, पर उसे रिडीमेबल नहीं कहा जाता। रिडीमेबल हमारे पास दो होते हैं, एक है प्रेफरेंस शेयर और दूसरे है डिबेंचर्स। चलो, <clears throat> funds required for purchasing current assets is an example of what? जो फंड्स हमें करंट एसेट खरीदने के लिए, करंट एसेट, ठीक है, फिक्स्ड एसेट नहीं, करंट एसेट खरीदने के लिए जो हम फंड्स रेज कर रहे हैं उसे क्या कहा जाता है? लीज फाइनेंसिंग। ये तो सोर्स ऑफ फंड है ना, ये तो सोर्स ऑफ फंड है, ये कहाँ से ही आएगा? तो ये तो रॉन्ग है। प्लाविंग बैक ऑफ प्रॉफिट तो अपना रिटेन्ड अर्निंग हो गया, ये तो रिटेन्ड अर्निंग है। उसके बाद वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट या फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट उसमें आ जाते हैं। करंट एसेट्स खरीदने हैं तो वो आ जाएगा वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट में। अगर मैं फिक्स्ड एसेट्स की बात करती, फिक्स्ड एसेट्स मतलब प्लांट एंड मशीनरी हो गया, फर्नीचर हो गया, लैंड एंड बिल्डिंग हो गया, ये सब जब होते तो ये हो जाता फिक्स्ड कैपिटल रिक्वायरमेंट। बट यहाँ पे वो लोगों ने ये वर्ड यूज किया है करंट एसेट्स के लिए। So our answer is going to be option C, working capital requirement. चलो समझा, इजी था ये, काफी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। क्वेश्चन समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है हमें इस चीज में। ADR are issued in India, China, USA और कनाडा। एडीआर हमें उसका फुल फॉर्म ही पता है। What is the full form of ADR? क्या है? American depository receipts, बराबर। एडीआर का फुल फॉर्म क्या है? American depository receipts. कहाँ पे इशू करते हैं ये हम लोग? अमेरिका में ना। सो हमारा आंसर क्या होगा? यूएसए, बराबर। इंडिया में होता तो आईडीआर होता, चाइना और कनाडा से अगर हम लोग कर रहे होते तो वो हो जाता था जीडीआर, बट ये तो यूएसए से किया है इसलिए it is ADR. Public deposits are the deposits that are raised directly from where? भाई इतना इजी है ये। पब्लिक डिपॉजिट कहाँ से रेज करेंगे? अगर आपको याद होगा मैंने क्या कहा था, जैसे अगर मैं एक, अ, जगह, मुझे अगर मेरे पैसे कहीं पे डिपॉजिट करने हैं, instead of depositing it in the bank मैं कोई कंपनी में मेरे पैसे डिपॉजिट कर रही हूँ, ये तो फिर किसने डिपॉजिट किए? आम जनता ने ना। क्या गवर्नमेंट ने किए? नहीं। क्या किसी और स्टैट्यूटरी बॉडी ने किए? नहीं। किसने किए? आम जनता ने किए हैं। So that's the reason our answer is going to be the public. कौन करता है इसमें? पब्लिक करती है। डायरेक्टर, ऑडिटर, ओनर्स वो लोग नहीं करते। ये लोग आम जनता से they are trying to, uh, get raise funds from them. How? They are like कि आप बैंक में पैसे डाल रहे हो, यहाँ पे डाल दो, हमारे पास रख दो पैसे, फिलहाल आपको हम उनसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट भी देंगे। तो ये चक्कर में तो सब लोग ऑब्वियसली सोचेंगे ना कि अरे ज़्यादा पैसे भी मिल रहे हैं तो क्यों मैं बैंक में रखूं, उससे बेटर है मैं ये कंपनी के पास क्यों ना पैसे रख दूं। So when I deposit my money with the bank it is known as public deposit. Public deposit कौन करता है? पब्लिक। ठीक है, इजी है। सो मेरा आंसर हो गया option A, the public. Next, debentures represent what? Fixed capital of the company, permanent capital of the company, fluctuating capital of the company या loan capital of the company. क्या वो फिक्स्ड है? नहीं, उन्हें थोड़े टाइम बाद उनके पा-, पैसे वापस से हमें देने पड़ेंगे। अगर फिक्स नहीं है तो परमानेंट कैसे हुआ? दोनों का सेम ही अर्थ है ना। परमानेंट नहीं है, ये पैसे देने हैं, कंपनी के एंड तक ये पैसे उनके पास नहीं रहने वाले हैं। Fluctuating capital of the company भी नहीं। हमारा आंसर है लोन कैपिटल। अगर हमें याद होगा, मैं आपको वापस से बता देती हूँ, हमारे पास दो होते हैं, एक होता है ओनर्स फंड, एक होता है borrowed fund. Borrowed fund, phone क्या बोल रही हूँ, फंड, सॉरी, बोरोड फंड में हमारे पास आता है trade credit, debentures, commercial bank, फिर फाइन, ओके सॉरी, फिर आते हैं फाइनेंशियल ये क्या हो रहा है, ग्लिच हो रहा है कुछ तरीके का, ये देखिए, नहीं अब हो गया। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ये सारे हमारे क्या होते हैं, बोरोड फंड। बोरोड फंड एक तरीके का लोन है, वो एक तरीके का लोन है, कर्जा है कंपनी के ऊपर जो उन्हें चुकाना पड़ेगा। सो डिबेंचर्स क्या हो गए, ये हो गए हमारे loan capital of the company. Next पर आ जाते हैं, sources of fund can be categorized as what? Period basis, ownership basis, sources of generation basis या ऑल ऑफ these. हम लोगों ने ये किया हुआ था लाइव क्लास में, आपको याद होगा। हमारे जो सोर्सेज होते हैं, सबसे पहले तो वो उसे तीन में डिवाइड होते हैं, ये तीनों में होते हैं। पीरियड बेसिस पर अगर मैं बात करूं, पीरियड बेसिस में तीन होते हैं। एक होता है लॉन्ग टर्म, दूसरा होता है मीडियम टर्म, फिर होता है शॉर्ट टर्म के लिए। ओनरशिप की अगर हम बात करें, on the basis of ownership मेरे पास दो टाइप के होते हैं। एक है ओनर्स फंड जो मैं आपको कब से दिखाई जा रही हूं, और दूसरा है बोरोड फंड। फिर मैं जब भी generation, source of generation basis की अगर मैं बात करती हूँ तो उसके लिए क्या, कौन से दो है हमारे, इंटरनल या तो एक्सटर्नल, मतलब कंपनी ने अपने पास से ही जो पैसे रेस किए हैं वो, और दूसरे एक्सटर्नल कहीं बाहर से, कंपनी के बाहर से जब वो लोग पैसे रेस करते हैं तो वो हो जाते हैं एक्सटर्नल। तीनों ही तरीके से होते हैं। सो हमारा आंसर इसमें क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ these. ठीक है, क्योंकि कैटेगराइज सोर्सेज को हम लोग पीरियड के बेसिस पे भी करते हैं, ओनरशिप के बेसिस पे भी करते हैं और सोर्स ऑफ जनरेशन के ऊपर भी करते हैं कि इंटरनली हमने रेस किए हैं या एक्सटर्नली हमने पैसे रेस किए हैं। So our answer is going to be all of these. Next, internal source of capital are those that generated within the business, generated through the issue of shares, generated through outsiders such as suppliers, या generated through a loan from commercial bank. अब देखिए, मैंने जैसे आपको अभी कहा, एक होता है इंटरनल और दूसरा होता है एक्सटर्नल। इंटरनल में क्या होता है, अपने पास जो पैसे हैं ना, उसी में से हमने कुछ फंड निकाल दिया, जैसे कि रिटेन्ड अर्निंग, ये मेरे खुद के है ना। एक्सटर्नल मतलब बाहर से लिए है, ऑब्वियस है, नाम से ही पता चल जाता है हमें कि ये अपने हैं या बाहर से लिए है। So that's the reason. Internal मतलब अपने खुद के बिजनेस से ही निकाले हुए, एक्सटर्नल मतलब कहीं बाहर से लेना। सो, इसमें अगर हम ये देखेंगे इश्यू ऑफ शेयर्स, बाहर पब्लिक से लिया ना ये, तो ये तो एक्सटर्नल हो गया। आउटसाइडर्स, देखिए वर्ड ही आ गया, आउटसाइडर्स के पास से लिया तो ये भी एक्सटर्नल है। कमर्शियल बैंक क्या अपने घर की है, अपने बिजनेस की होती है? नहीं, ये भी बाहर वाले हैं जिनसे हम पैसे मांग रहे हैं। Sir this one is also external. ये देखिए ये वाला हमारा करेक्ट आंसर है, क्योंकि with in the business, business के अंदर से ही जो पैसे हमने निकाले उसे हम कहेंगे internal source. Sir answer is going to be option A. Next, dash is an example of short term finance. Short term finance के कौन से एग्जाम्पल्स होंगे? शॉर्ट टर्म फाइनेंस में हमारे पास आ जाएगा या तो ट्रेड है, हमारे पास ऑप्शन क्या है वो देख लेते हैं। ट्रेड क्रेडिट है, डिबेंचर्स है, शेयर्स है, या इसमें से कोई भी नहीं। हमें याद होगा लॉन्ग टर्म में डिबेंचर्स है, शेयर्स है, वो सारे लॉन्ग टर्म के लिए है, लंबे समय तक हम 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 उनके पैसे यूज करते हैं। इनफैक्ट शेयर्स तो हमारे परमानेंट कैपिटल है, वो पैसे हमेशा रहेंगे हमारे पास। डिबेंचर होल्डर्स को भी जब पैसे देने होते हैं, कोई ऐसे एक साल के अंदर देने नहीं होते हैं, लंबे समय तक अपने पास हम लोग रख सकते हैं। ट्रेड क्रेडिट जो है ना वो हमें जल्दी देना पड़ेगा। इमेजिन कीजिए, ये एक, एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। आप कहीं से आपने कुछ सामान खरीदा अपने घर के लिए, so you have to give them money within within few days, right? चार पांच दिन में तो आपको उन्हें उनके पैसे देने पड़ेंगे। Is it fine if you give them money after five years? के हाँ ठीक है, पाँच साल बाद आपको पैसे दे दूंगा। It does not work like that, right? उनको भी तो पैसे चाहिए। सो ट्रेड क्रेडिट एग्जैक्टली होता क्या है, अगर आपको याद हो ट्रेड क्रेडिट में क्या था, हमारे जो सप्लायर्स है जब हम उनसे रॉ मटेरियल्स या तो कोई भी गुड्स खरीदते हैं, they are like don't give us money right now, you can give it to us later. ये होता है ट्रेड क्रेडिट। ट्रेड क्रेडिट अभी देखो सप्लायर ने हमें दिया है, भाई उसने थोड़े टाइम के लिए दिया होगा ना, वो क्या बोलेगा भाई कोई दिक्कत नहीं है तीन चार साल बाद पैसे दे देना, मैं कहाँ भागे जा रहा हूँ या तुम कहाँ भागे जा रहे हो, भाई सबको अपने अपने पैसे चाहिए होते हैं ना। ये हो जाता है अपना शॉर्ट टर्म फाइनेंस। इसमें हमें जो पैसे हैं उन्हें जल्दी ही देने पड़ते हैं, लंबे समय तक हम नहीं रख सकते हैं। So answer over here is trade credit. Okay, इतना समझ में आ गया होगा, I hope so. देखिए इसके साथ साथ हमारे नौ क्वेश्चंस हो भी गए, बड़ा जल्दी हो रहा है, दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएंगे, एक्सपांड जीडीआर। जीडीआर एडीआर का फुल फॉर्म हम लोग सबको पता है क्या है। देखिए ये एडीआर है, जीडीआर है और आईडीआर है। इन तीनों में ये जो डीआर है, ये जो डीआर है वो क्या है? डिपॉजिटरी रिसीट्स। तीनों में सेम है, बस सिर्फ ये फर्स्ट लेटर जो है वो ही चेंज हो रहा है। A is America, American depository receipts, ये है ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट्स और ये है I is for Indian depository receipts. तो इसमें हमारा आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट वाला ही, global depository receipts. Okay, our answer is global depository receipts. चलो नेक्स्ट पर आ जाते हैं। Funds raised through loans और borrowings are what? Borrowed fund, share capital, owners equity या none of these. Share capital जो है वो ओनर्स फंड है ना, इस ओनर के अपने पैसे हैं, क्योंकि हम लोग जिनके पास इक्विटी शेयर्स होते हैं उन्हें हम लोग क्या मानते हैं? कंपनी के ओनर्स मानते हैं। सो ये तो ओनर्स फंड हो गए। ओनर्स इक्विटी भी सेम ही चीज हो गया यार, वो लोग वही बात कर रहे हैं इक्विटी शेयर के बारे में, ये भी सेम है। बोरोड फंड होगा ना, नाम में ही देखिए ना बता दिया है, थ्रू लोन्स और बोरोइंग, लोन लिया या तो किसी से बोरो किया, तो ऑब्वियसली हमारा आंसर क्या होगा? Borrowed fund. Our answer is going to be borrowed fund for this one. चलो next, dividend is paid only on shares, loans, bonds या डिबेंचर्स। देखिए कंपनी को दो चीजें देनी होती है, या तो डिविडेंड देना होता है या तो इंटरेस्ट देना होता है। ये दो चीजें कंपनी को देनी होती है उन्होंने जिनसे भी पैसे लिए हुए हैं। तो अभी इंटरेस्ट किन किन लोगों को देते हैं? इंटरेस्ट डिबेंचर्स वालों को देते हैं, बैंक वालों को देते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस वालों को भी देते हैं। उसके बाद और किसे देंगे? उसके बाद बैंक कह दिया, कमर्शियल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया, फिर अम, हाँ बॉन्ड्स को भी यही मिलता है अगर बॉन्ड्स लिए हैं। बाद में पब्लिक डिपॉजिट, इन्हें भी क्या मिलता है? इंटरेस्ट ही मिलता है। सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ शेयर्स जिनके पास है, whoever are having shares, no matter which one, या तो वो शेयर्स आपके इक्विटी हो या वो आपके प्रेफरेंस हो, डज नॉट मैटर, सिर्फ शेयर्स वालों को ही डिविडेंड मिलता है और किसी को भी डिविडेंड नहीं मिलता। Either it is equity shares or preference share, does not matter. Only they are going to get डिविडेंड, मैं डीवीडी बोलने वाली थी, सो सॉरी। या so our answer is going to be option A in this one. Answer है ऑप्शन ए। ऐसा क्यों? क्योंकि उनको ही सिर्फ डिविडेंड मिलता है, बाकी सभी को जिनके पास से भी हमने पैसे लिए हैं उन्हें क्या मिलेगा? उन सबको मिलेगा इंटरेस्ट। समझा इतना? चलो, investors who want steady income, क्या चाहिए उन्हें? स्टेडी इनकम, मतलब पैसे आते रहे आते रहे आते रहे, उनको ऐसा नहीं चाहिए, रिस्क नहीं लेना। May not prefer what? Equity share, preference share, debentures या बॉन्ड। अभी हमें याद है ये चीज, देखिए ये तीनों में है ना fixed return, rate of return होता है। ये तीनों में फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न होता है, मतलब अगर पाँच परसेंट बोला है तो आपको पाँच परसेंट मिलेगा ही मिलेगा, दस परसेंट बोला है they have to give you ten percent. Okay, so ये तीनों में फिक्स्ड होता है, बट इक्विटी शेयर्स में नो फिक्स्ड रेट। प्रॉफिट अगर अच्छा है, अगर प्रॉफिट बढ़ा है तो रेट ऑफ रिटर्न भी उनको अच्छा खासा मिलेगा, बट अगर वो ही जगह पे इस बार अगर कंपनी को प्रॉफिट कम हुआ है तो रेट ऑफ रिटर्न भी उनका कम होगा। कभी भी पक्का नहीं होता है, पर अगर वैसा भी हो सकता है लॉस हुआ तो फिर उनको कोई भी पैसे नहीं मिलेंगे, उनको डिविडेंड नहीं मिलेगा। सो इन्वेस्टर जिनको स्टेडी इनकम चाहिए वो लोग ये तीन ऑप्शन तो प्रेफर कर सकते हैं ना, फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न है, पैसे मिलने वाले हैं। इक्विटी शेयर कैसे प्रेफर करेंगे? इक्विटी शेयर तो बिल्कुल प्रेफरेबल नहीं है भाई। इक्विटी शेयर्स उन लोगों के लिए है जो लोग रिस्क लेना प्रेफर कर रहे हो, उन लोगों के लिए नहीं है जिन्हें रिस्क अपने लाइफ में नहीं लेना है। So that's the reason our answer over here is equity shares. इसमें आ जाएगा equity shares, because equity shares कौन खरीदता है? जो रिस्क लेना चाहता है, जिन्हें पता है that they are ready to take that risk, but जिन्हें पता है that we don't want to take any kind of risk, हमें हमारा स्टेडी इनकम चाहिए, पैसे इन्वेस्ट करने हैं <clears throat> but we want steady income also. At that time what <clears throat> sorry at that time they are not going to invest in equity shares. Equity shares नहीं खरीदेंगे। इतना समझा? चलो that's good. Okay, let's come on to the next question. क्या कह रहे हैं ये क्वेश्चन में? Let's read the question first. Capital obtained by issue of shares is known as what?
Share capital, reserve funds, debts या लोन। देखिए यार, काफी बार कैसा होता है, क्वेश्चन में ही ना आंसर दे देते हैं। अभी शेयर्स अगर इश्यू किए हैं तो वो क्या होने वाला है? ऑब्वियसली शेयर कैपिटल ही होगा ना। शेयर कैपिटल हमारा लोन या डेट कैसे हो सकता है? डेट का भी मतलब कर्जा ही होता है, ये दोनों तो पॉसिबल ही नहीं है ना। रिजर्व फंड कैसे? रिजर्व फंड तो हमारे रिटेन्ड अर्निंग्स हो गए जो हमने रिजर्व करके रखे थे। शेयर्स के थ्रू अगर किया है तो then it's going to be share capital. हमारा आंसर क्या हो जाएगा? शेयर कैपिटल हो जाएगा। चलो, what do you mean by an entrepreneur? क्या एंटरप्रेन्योर एक जॉब हंटर है, जॉब सीकर है, जॉब क्रिएटर है या जॉब एप्लीकेंट है? अभी हमने याद होगा एंटरप्रेन्योर कौन है। एंटरप्रेन्योर के लिए दूसरा अगर मैं वर्ड कहूँ, एंटरप्रेन्योर एक बिजनेसमैन है। एक बिजनेसमैन क्या जॉब ढूंढ रहा है या उसने अपने लिए खुद से जॉब बना के रख दी है? बराबर, उसने तो अपनी खुद की जॉब बनाई है ना। वो जॉब कहाँ ढूँढने जा रहा है, कहाँ दर बदर वो भटक रहा है अपना रेज्यूमे लेकर कि जॉब दे दो, जॉब दे दो। He is not doing that. वो जॉब हंटर कैसे हुआ? जॉब हंटर का दूसरा नाम ही सीकर है, he is not. Job applicant मतलब अप्लाई करना है जॉब के लिए, वो भी नहीं। He is a job creator. अपने लिए उसने खुद ने जॉब बनाई है। Instead of going here and there, instead of looking for a job, वो क्या कर रहा है कि उन्होंने अपने लिए जॉब क्रिएट कर दी कि भाई मुझे नहीं चाहिए किसी की जॉब, अगर मुझे किसी को जॉब नहीं देनी है नो प्रॉब्लम, मैं अपना काम खुद करूंगा, I will have my own business. So ये अपने लिए खुद ही एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर रहे हैं। So our answer is going to be option C, that is job creator. क्योंकि ये लोग बिजनेसमैन क्या करते हैं, अपना खुद का बिजनेस होता है उनका, उनका खुद का कुछ वो लोग कर रहे हैं instead of doing a job somewhere. Next, small scale service and business enterprise are one whose investment in fixed assets of plant and machinery excluding land and building does not exclude how much? 25 lakh does not exclude, नहीं sorry, does not exceed 25 lakh, 30 lakh, 15 lakh या 10 lakh. देखिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये चीज था, हमें ये देखना था ये स्मॉल स्केल सर्विस कहा है ना, स्मॉल स्केल सर्विस की बात की है उन्होंने। हमारे पास स्मॉल स्केल इंडस्ट्री दो टाइप की थी, बराबर। स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हमारे पास दो टाइप की थी, एक थी मैन्युफैक्चरिंग ये ऐसे क्यों हो रहा है? ओके डन। एक थी मैन्युफैक्चरिंग और एक थी सर्विस। मैन्युफैक्चरिंग के लिए मिनिमम 25 लाख चाहिए थे और मैक्सिमम 5 करोड़ होने चाहिए, जबकि सर्विस में 10 लाख से लेकर 2 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट हुआ तो उसे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री माना जाएगा। मैन्युफैक्चरिंग में 25 लाख से 5 करोड़ का अगर इन्वेस्टमेंट हो प्लांट एंड मशीनरी में या इक्विपमेंट्स में, तो वो कहा जाएगा एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। तो यहाँ पे क्या कहा है उन्होंने, कितना होना चाहिए हमारा स्मॉल स्केल सर्विस के लिए? सर्विस के लिए हमारा आंसर हो जाएगा 10 लैक्स। ओके, सर्विस के लिए our answer is going to be 10 lakhs. चलो next, limit of investment in small scale manufacturing industries dash. Limit कितना है स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग? अभी हमने देखा मैन्युफैक्चरिंग में लिमिट कितना है, 5 करोड़। 5 करोड़ से ज्यादा नहीं होगा, 5 करोड़ से अगर ज्यादा हुआ तो वो मीडियम में आ जाएगी, but since it is only till 5 crore it's okay. 5 crore से ज्यादा नहीं जाना है। तो लिमिट कितना सेट कर दिया हमने मैन्युफैक्चरिंग के लिए, कितना है मिनिमम उन्हें 25 लाख इन्वेस्ट करने हैं, मैक्सिमम वो लोग कितने कर सकते हैं, 5 करोड़। किसमें करने हैं? प्लांट एंड मशीनरी में। हमारा आंसर हो गया ऑप्शन डी। ऑप्शन डी, क्योंकि ये कौन सी कह रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग। अगर यही इसकी जगह सर्विस वर्ड होता, अगर मैन्युफैक्चरिंग की जगह सर्विस होता तो हमारा आंसर हो जाता था option B, that is 2 crore. Answer हो जाता था option B 2 crore. Next, small industries contribute dash of gross industrial value. Important है, देखिए यही दिक्कत हो जाती है, हम लोग ये जो छोटे छोटे जो वैल्यूज होते हैं ना, हम लोग भूल जाते हैं उसे, हम लोग याद रखने का कष्ट ही नहीं उठाते, जो बहुत गलत चीज हो जाती है। We have to remember all these values. ये सारी वैल्यूज है ना, पूछते हैं वो लोग, ना भी पूछे ना तो ये सारे जो छोटी छोटी चीजें लिखते हैं ना, टीचर ध्यान देती है and they give you marks accordingly. So इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है 40%। स्मॉल इंडस्ट्रीज का कितना कंट्रीब्यूशन है? 40% इनका कंट्रीब्यूशन है, इतना ज्यादा करती है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। ओके, तो 40 नहीं, 40 है, 49 नहीं, 48 नहीं, 45 नहीं, ये तीनों आंसर अपने रॉन्ग है। Our answer is going to be 40%। चलो नेक्स्ट, एक्सपांड एनएसआईसी। एनएसआईसी का फुल फॉर्म क्या है? National small industries corporation, national small industries centre, national small Indian corporation या national small business industry centre. देखिए कितने फुल फॉर्म हमें याद रखने हैं, 5 रखने हैं, मुश्किल से सिर्फ 5 है। ADR, GDR, IDR, NSIC and DIC, ये तीन तो बहुत इजी है। एनएसआईसी का क्या हो जाएगा? एनएसआईसी का है नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन। इसी जगह पे अगर गलती से भी सेंटर करके आ गए ना, ये हमारा पूरा गलत। ऐसे पूछते हैं, हाँ, if you really think that they don't ask you such questions, you are actually wrong. जो एक या दो मार्क के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें पूछा जाता है। दो मार्क का अगर होगा, they can ask you in such a way, what is the full form of N S I, uh, NSIC and what are its objective? Objective अगर हमें याद होगा तो क्या था? um, क्या था? Foster, aid and promote. ये तीन वर्ड्स याद रख लेना। Foster, aid and promote. What? Foster, aid and promote the small scale industries. ठीक है, किसके लिए है ये सारा? स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए तो है। और आंसर तो ऐसे आपको आएगा, इसलिए please remember all the full forms. Full forms के साथ साथ आपको ये भी याद रखना पड़ेगा कि ये दोनों कब सेटअप हुए थे। सेटअप के लिए हमारे पास सिर्फ दो के ही डेट्स है, एक एनएसआईसी का है और एक डीआईसी का है। एनएसआईसी कब सेटअप हुआ था? 1955, 1965, 1975 या 1982? एनएसआईसी सेटअप हुआ था 1955 में। ओके, 1955 में एनएसआईसी सेटअप हुआ था। एनएसआईसी का फुल फॉर्म क्या है? National small industries corporation. Centre नहीं, इट इज कॉरपोरेशन। चलो, district industry centre programme was launched when? First May 1978, fifteenth August 1978, first September 1978 या फर्स्ट जुलाई 1978? 1978 हर एक में है, तो अगर आपको सिर्फ ईयर पूछा तो आप 1978 वाला चूज करके आ जाना। डेट के साथ पूछा तो फर्स्ट मई 1978 आ जाएगा। That is our answer. First May 1978 को ये लॉन्च किया गया था डीआईसी। डीआईसी का फुल फॉर्म क्या है? The district industries centre. यहाँ पे सेंटर है, डीआईसी में it is centre, but NSIC में इट इज कॉर्पोरेशन। याद रखना दोनों अलग अलग है, भूलना नहीं है, भूलना नहीं। कहाँ गया? हाँ देखिए, कॉर्पोरेशन, सेंटर नहीं है, गलत है, ठीक है, पर यहाँ पे सेंटर्स है। चलो next, debentures bear a dash of interest. Flexible है, फ्लोटिंग है, फिक्स्ड है या सब है? डिबेंचर्स वाला का इंटरेस्ट कैसा होता है? फ्लेक्सिबल, फिक्स्ड, फ्लोटिंग या इसमें से एक भी नहीं। डिबेंचर होल्डर्स जो है ना, वो उन्होंने हमें लोन दिया है। डिबेंचर होल्डर्स जो है ये लोग हैं ना हमारे क्रेडिटर्स है। क्रेडिटर्स क्यों? Because they gave us loan. ये लोन है एक तरीके का। मानो आपको गाड़ी खरीदनी है, गाड़ी जब भी हम खरीदते हैं ना, हम कभी भी फुल पेमेंट पे गाड़ी नहीं लेते हैं। When ever we buy car, थोड़ा सा हम लोग कैश पेमेंट करेंगे, बाकी का हम लोग लोन के थ्रू करते हैं। सो, जब हम लोन ले रहे हैं गाड़ी के लिए, इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा, बैंक वाले ऐसे ही थोड़ी पैसे देंगे हमें, we have to give them some interest. अब वो इंटरेस्ट हम लोगों को उन्हें देना ही पड़ेगा, नो मैटर what. बहुत ज़्यादा बुरा टाइम चल रहा है, मेरी जॉब चली गई, कुछ नहीं है, कमाने का कोई ज़रिया नहीं है, सेविंग्स है बट इतनी नहीं है, चल जाएगा उतनी है। वो लोग कहेंगे we don't care, you have to give us interest no matter what. आपका तीन परसेंट का इंटरेस्ट बनता है, आपको वो तीन परसेंट हमें देने ही पड़ेंगे। पैसे नहीं है, वी कांट हेल्प यू, पैसे नहीं है तो आप अपनी गाड़ी हमें दे दो, पर पैसे दो वर नहीं तो। सो, यहाँ पे क्या है, इनका फिक्स्ड है। जैसे अभी मैंने बैंक लोन की बात की, वो लोग का भी बोरोड फंड था, डिबेंचर्स भी क्या है, बोरोड फंड है। इनको हमें इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा no matter what. Company profit में जा रही है, लॉस में जा रही है, उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। They don't care about that, they want their interest. Okay, so हमारा आंसर यहाँ पे क्या होगा, फिक्स्ड होगा, क्योंकि उनका फिक्स्ड होता है, फिक्स्ड इंटरेस्ट उतना है, तीन परसेंट, चार परसेंट, what ever it is, वो उनको देना ही देना है कोई भी हालत में, बट इट इज फिक्स्ड, कभी भी एक फ्लक्चुएट नहीं होगा, चेंज नहीं होते रहेगा कि हाँ चलो ये महीने ये टाइम दो परसेंट है, नेक्स्ट टाइम टेन परसेंट हो गए, फिर वापस से चार परसेंट, फिर वापस से आठ परसेंट, ऐसा नहीं होता। It is going to be fixed, which they are also going to get in fixed period of time. ऐसे नहीं होगा कि हाँ ठीक है इस बार दिया, उस नेक्स्ट टाइम नहीं देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Does not work like that. Next, dash is an example of permanent source of finance. इसमें से कौन सा परमानेंट सोर्स ऑफ फाइनेंस है? शेयर्स है, डिबेंचर है, ट्रेड ट्रेड क्रेडिट है या नन ऑफ दीज। मैंने आपको पहले ही कहा था डिबेंचर वालों रिडीमेबल होते हैं, उनको उन्हें पैसे उनके वापस देने ही पड़ेंगे। ट्रेड क्रेडिट, सप्लायर को पैसे देने पड़ेंगे या नहीं? यार ऐसे होगा कि हाँ ठीक है जब कंपनी बंद करने जाओ ना तब हमें पैसे दे देना, कोई प्रॉब्लम नहीं, ऐसे थोड़ी ही होता है। हमारा आंसर होगा शेयर। शेयर हमारा परमानेंट कैपिटल है, कंपनी जब तक चल रही है तब तक ये पैसे बने रहेंगे, कंपनी के पास ही रहेंगे, कभी भी ये पैसे बाहर नहीं जाएंगे, हमें वो शेयर होल्डर्स को उनको ये पैसे वापस से नहीं देने हैं। इसलिए ये क्या हो गया हमारा permanent source of finance.
नेक्स्ट पर आते हैं, funds required for purchasing current asset is an example of what? Debenture, share, trade credit या नन ऑफ these. मतलब मुझे कौन से फंड से मैं करंट एसेट खरीद सकती हूँ? भाई डिबेंचर से ले सकती हूँ, शेयर से ले सकती हूँ, ट्रेड क्रेडिट से, या इनमें से किसी से भी नहीं। ट्रेड क्रेडिट से तो कैसे ही लोगे यार, ट्रेड क्रेडिट तो आपको जब आपने कुछ खरीदा तब आपको वो मिला है, आपको थोड़ी उसकी जगह उन्होंने पैसे दिए हैं। उन्होंने इतना कहा कि आप पैसे बाद में दे दीजिए, उन्होंने हमें रॉ मटेरियल्स दे दिए, ये तो आंसर नहीं होगा। बच्चों देखो, डिबेंचर और शेयर है ना, एक्चुअल में हमारा क्या होता है, ये हमारे लॉन्ग टर्म फंड्स में आता है। लॉन्ग टर्म फंड से है ना हम लोग खरीदते हैं fixed assets, we buy fixed assets from long term fund. हमारा आंसर इसमें होगा नन ऑफ these, हम लोग इसमें से किसी से भी नहीं खरीद सकते। करंट एसेट अगर खरीदने हो शॉर्ट टर्म या तो मीडियम टर्म किससे ले लो, लॉन्ग टर्म से नहीं लिया जाता है। If the investment of the plant and machinery is up to dash crore of rupees, manufacturing, uh, enterprise will be called as small unit. अब पहले ये क्वेश्चन किया हुआ है हमने, बस इस, इसमें क्या हो गया है, क्वेश्चन को थोड़ा अलग तरीके से बताया है, है सेम चीज but they have just said it in a different way. क्या कह रहे हैं, जिसमें प्लांट एंड मशीनरी में अगर इन्वेस्टमेंट मेरी थोड़े इतने करोड़ तक होगी तभी वो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को हम लोग स्मॉल यूनिट कहेंगे। वापस से अभी देखो मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग में अगर हमें याद हो उन्होंने क्या कहा था, मिनिमम हमारा 25 होना चाहिए, 25 क्या, 25 लाख, मैक्सिमम हमारा 5 करोड़ ही होना चाहिए। So it should be up to what, 5 crore. 2 crore किस में होता है, इन सर्विस, 5 किस में होगा, इन मैन्युफैक्चरिंग, तब जाके वो स्मॉल यूनिट कही जाएगी। लास्ट क्वेश्चन है ये हमारा, who offers और facilitates of, uh, who offers facilitates of after sale service. After sale service हमें कौन देता है, रिटेलर देता है, होलसेलर देता है, दोनों रिटेलर और होलसेलर देंगे या नन ऑफ these. हम जो कस्टमर है, क्या हम लोग होलसेलर के पास कभी भी जाते हैं? I don't think so. हम लोग सीधा रिटेलर के पास से सारे गुड्स खरीदते हैं। If I am buying my goods from retailer, तो मैं होलसेलर के पास जाऊंगी या रिटेलर के पास जाऊंगी? If there is any problem with my goods, I am going to go to the retailer. अभी मैंने आपको एक बार ला, एक बार प-, पहले एक एग्जाम्पल दिया था ऑफ गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स। गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स, तारक मेहता का उल्टा चश्मा दिया था ना। सो उसमें क्या हुआ था, उसमें क्या हुआ था, उसकी क्या है, गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है, एक रिटेल शॉप है। जब देखो कोई भी अगर फोन में कोई भी प्रॉब्लम होती थी, फोन में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती थी, they use to go to the manufacturer और they use to come to this guy, इसके पास आते थे ना, बराबर। तो फिर किसके पास जाएंगे आफ्टर सेल सर्विस के लिए? हम लोग जाते हैं रिटेलर के पास। आफ्टर सेल सर्विस क्या होता है? सामान बेचने के बाद अगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम हो, सामान बेचने के बाद अगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम हो, I am not going to keep it with me for the whole time, right? ये ख़राब हो गया जाने दो, कोई नया खरीद लेंगे, ऐसा थोड़ी ही होता है। हम उन्हें वो आफ्टर सेल सर्विस मतलब कुछ खराबी हो and we are going to them for repairing और वट एवर इट इज़, इसे कहते हैं आफ्टर सेल सर्विस। समझ में आ गया? I hope so it is very very clear to you all. देखिए आने नहीं वाला है बट इम्पॉर्टेंट है करना। इट इज़ इम्पॉर्टेंट बिकॉज हमें नहीं पता, right, how is it going to be, हमारे कंसेप्ट्स कैसे हैं, हमें एक बार समझना तो पड़ेगा कि कंसेप्ट्स क्लियर है या नहीं है। देखिए रट्टा तो सब मार लेते हैं, रट्टा मारना कोई बड़ी बात नहीं है, हमें आगे तक के लिए ये सारा चीज़ें लेकर जाना है। हम जो पढ़ रहे हैं अभी एक साल के लिए थोड़ी ही पढ़ रहे हैं, we are studying for our future also. So this thing actually helps us with that. हमें समझ में आ जाता है इससे that how good we are, have have we cleared all our concepts, जो हमने पढ़ा था, जो हमने आपको सिखाया था, क्या आपको वो अच्छे से समझाया नहीं, वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से ही समझ में आता है। एक बार हमारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस क्लियर हो जाते हैं, कंसेप्ट आप कभी भूलेंगे नहीं। कंसेप्ट देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा सिर्फ एग्जाम के लिए पढ़ना is not a good thing, knowledge बढ़ाने के लिए भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कॉमर्स फील्ड में अगर हम आए हैं तो उसके रिलेटेड जो छोटी-छोटी इतनी चीज़ें होती है वो तो हमें पता होनी चाहिए। आगे जाके हम लोग पता नहीं कौन से फील्ड में होने वाले हैं। That's the reason it's very important. Concept अगर जानने हैं कि अच्छे हैं या नहीं, ऑब्जेक्टिव हेल्प करेगी आपको। आंसर बाय हार्ट आपको एग्जाम के लिए आपको सब्जेक्टिव हमेशा रहेंगे, वो हमें करना भी है and we are doing it from like so many years. बचपन से हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस तो करे आ रहे हैं, ये भी तो इसलिए करते हैं ये जानने के लिए भाई समझा या नहीं कुछ प-, अ, अच्छे से, जो चैप्टर में हम पढ़ रहे थे वो क्या था, अच्छे से आया या नहीं आया, that's the reason. So please ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपको बहुत हेल्प होगा। Okay, thank you so much everyone.